Hi friends, नमस्कार। electrical Hindi tutorial में आपका एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में ये जाना था कि किस तरीके से एक सिंपल सर्किट डायग्राम को हम लोग लैडर डायग्राम में चेंज करते हैं, या हम यूँ कहें कि एक सिंपल जो हमारा सर्किट होता है, इलेक्ट्रिकल ड्राइंग्स जो होती है, उसको किस तरीके से प्रोग्रामिंग में कन्वर्ट करते हैं। I hope कि आप सभी ने उस चीज़ को सीखा होगा। अगर आपको उसमें भी कोई डाउट्स है तो आप बिल्कुल कमेंट करके पूछ सकते हैं। और जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं और उन्होंने पुरानी वीडियोस नहीं देखी है plc के ऊपर, तो मेरी उन सभी से रिक्वेस्ट है कि वो उन वीडियो को ज़रूर देखें। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है sink source concept के ऊपर, यानी जो हमारी plc होती है, अगर हम plc के कनेक्शंस की बात करें इनपुट साइड या आउटपुट साइड्स के, तो वहाँ पर एक जो टर्म आता है sink source का एक टर्म आता है। और ज़्यादातर क्या होता है कि हम लोग इसमें कंफ्यूज रहते हैं कि sink source का एक मतलब क्या होता है। तो आज की ये जो वीडियो है इसी टॉपिक पे रहेगी, जिसमें हम लोग सिंक एंड सोर्स को बहुत ही आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे। तो I hope कि आप लोग इस वीडियो को एंजॉय करेंगे और अच्छी तरीके से जो चीज़ें बताई जाएंगी उनको लर्न करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं ये आप सभी से बोलना चाहूँगा कि जो लोग इस चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में इसको शेयर ज़रूर करें। तो चलिए विदाउट एनी टाइम वेस्टिंग हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं सिंक एंड सोर्स कॉन्सेप्ट को plc के अंदर। तो सिंक और सोर्स कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, जैसे कि आप सभी को ये पीएलसियाँ दिखाई दे रही हैं, चाहे वो सीमेंस की सिमेटिक हो या फिर मित्सुबिशी की हो या फिर लो कॉस्ट plc हम जीओसी की बात करें जो कि रिसेंटली कुछ सालों पहले ही इंट्रोड्यूस हुआ है, यानी पाँच छः साल पहले, वैसे तो पाँच छः साल हो चुके हैं इसको। तो इन सभी में जो हम इनपुट्स के कनेक्शंस करते हैं उसमें कहीं ना कहीं एक बात आती है सिंक टाइप इनपुट्स या सोर्स टाइप इनपुट। तो इन सभी चीज़ों पे ही तमाम बातें हम लोग करेंगे, तो इसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, सिंक एंड सोर्स को समझने के लिए मैं एक बहुत ही सिंपल सर्किट को डिज़ाइन कर रहा हूँ और उसी सर्किट से हमारे इन plc के अंदर भी इन सभी चीज़ों का बहुत ईजिली लिंक करके हम लोग समझ सकेंगे। तो हम ये मानते हैं कि हमारे पास एक कोई सप्लाई है, वो कोई भी सप्लाई हो सकती है, वो चाहे एसी हो चाहे वो डीसी हो। इस सप्लाई से अब ये मैं लिख देता हूँ, ये तो एसी हो या फिर ये डीसी हो, मैटर ये नहीं करता है। इससे मैंने क्या किया, यहाँ से एक मैंने स्विच जोड़ा है और इस स्विच से एक मैंने ये बल्ब कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। अब देखिए अगर ये सप्लाई हमारी यहाँ पर पॉजिटिव एंड नेगेटिव लिखा हुआ है तो ये जाहिर सी बात है डीसी सप्लाई होगी, और अगर यहाँ पर फेज लिखा हुआ है और यहाँ पर न्यूट्रल लिखा हुआ है तो जाहिर सी बात है ये एसी सप्लाई होगी, ठीक है। तो अभी यहाँ पर अगर हम देखें कि जैसे ही हम इस स्विच को कनेक्ट करेंगे या क्लोज करेंगे तो हमारी जो सप्लाई है इधर की तरफ फ्लो होनी शुरू हो जाएगी। सप्लाई सबसे पहले जो हमारी जाती है वो किस में जा रही है, पहले हमारी जा रही है स्विच में, और इस स्विच से होते हुए इस हमारे बल्ब में सप्लाई जाएगी, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर ये बोलें कि ये जो सप्लाई है हमारी स्विच से होते हुए बल्ब को जा रही है, तो ये जो स्विच होगा ये स्विच हमारा होगा सोर्स टाइप, सोर्स टाइप, क्योंकि पहले जो सप्लाई है वो हमारे स्विच में जा रही है, ठीक है। उसके बाद हमारे बल्ब को सप्लाई मिल रही है, तो ये जो बल्ब होगा ये हमारा हो जाएगा सिंक टाइप, ठीक, ये हमारा क्या हो जाएगा, सिंक टाइप हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर ये बात क्लियर हो गई है कि जहाँ से ये सप्लाई चलनी शुरू होती है, मतलब मैं ये बोलूँ कि ये मान लीजिए ये सप्लाई एसी डीसी की जगह डीसी सप्लाई है, एक एग्जांपल के लिए हम ये मानते हैं, तो ये क्या होगा कि ये पॉजिटिव सिरा है इस बैटरी का, ये हमारा नेगेटिव सिरा है, और पॉजिटिव सिरे से हमारा स्विच कनेक्टेड है, तो सप्लाई हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ चलती है या एसी के अंदर वो फेज टू न्यूट्रल की तरफ चलती है। तो इस रास्ते में स्विच हमारा सबसे पहले पड़ा, तो जो स्विच होगा वो सोर्स टाइप होगा और ये जो बल्ब होगा वो हमारा क्या होगा, सिंक टाइप होगा। इसी का हम एक दूसरा रूप देखते हैं कि ये मान लीजिए एक बैटरी है और इस बैटरी का सेम यही चीज़ें हैं। ये जो स्विच है ये हमारा यहाँ पे लगा हुआ है, ये जो स्विच था ये यहाँ पे लग गया, और ये जो बल्ब है ये हमारा एट it is ऐसे ही है, है ना, ये हमारा बल्ब है।
तो यहाँ अगर हम देखें तो जो सप्लाई ये पॉजिटिव सिरा है, ये नेगेटिव सिरा है इसका, तो सप्लाई हमारी पॉजिटिव सिरे से होते हुए सबसे पहले किसके पास आती है, बल्ब के पास आती है, एंड then इसके बाद इस स्विच की तरफ, अगर ये स्विच क्लोज है देन, है ना। तो जैसे हम स्विच को क्लोज करेंगे सप्लाई फ्लो होनी शुरू हो जाएगी और वो सबसे पहले बल्ब के पास जाएगी और इस बल्ब के बाद हमारे स्विच के पास जाएगी, ठीक है। तो ये जो हमारा बल्ब होगा, ये बल्ब हमारा किस टाइप का होगा, ये बल्ब हमारा हो जाएगा सोर्स टाइप। तो यहाँ पर क्या होगा, ये हमारा सोर्स टाइप हो जाएगा और ये जो हमारा स्विच है ये हमारा होगा सिंक टाइप। तो ये चीज़ तो आपको यहाँ पर क्लियर हो गई होगी बहुत अच्छी तरीके से कि सर्किट के रास्ते में जो चीज़ पहले पड़ती है वो हमारी क्या होगी, वो हमारी होगी सोर्स, ठीक है। वो क्या होगा, वो सोर्स होगा, ठीक है। तो अब इस चीज़ को हम लोग समझेंगे किसके थ्रू, एक plc में। तो हम मान लेते हैं कि एक ये plc है और इस plc के अंदर इनपुट टर्मिनल्स हैं, है ना। मान लीजिए ये I N one है, ये I N to है, इनपुट नंबर टू है, ये I N three है, ऐसे ही करके हैं और ये हमारा कॉमन है, ये हमारा कॉमन है, ठीक है। तो अब यहाँ पर एक मेरे पास सप्लाई यूनिट है, एक पावर सप्लाई है, ये हमारा पीएस है, जिसका इनपुट साइड जो है वो मान लो यहाँ पर हमने 230 वोल्ट एसी दिया है और इसका जो आउटपुट निकल रहा है वो हमारा निकल रहा है प्लस और ये माइनस, ठीक है। अब मान लीजिए कि इस इनपुट को आपको ये पता है कि जो हम इनको इनपुट्स देते हैं वो हम किसी पुश बटन के थ्रू दे सकते हैं, हम किसी प्रॉक्सिमिटी स्विच के थ्रू दे सकते हैं, हम किसी सिलेक्टर स्विच के थ्रू दे सकते हैं, हम किसी भी सेंसर्स के थ्रू दे सकते हैं। इसके बारे में मैंने PLCs की जो स्टार्टिंग्स की वीडियोस हैं उसमें ऑलरेडी डिस्कस किया है कि इनपुट्स कौन-कौन से हो सकते हैं plc के लिए और आउटपुट्स कौन-कौन से हो सकते हैं। तो हम ये मानते हैं कि हमने यहाँ पर एक इनपुट दिया जो कि हमारा पुश बटन है और वो है पी बी वन, ठीक है। इस पी बी वन को दे रहे हैं और हमने इस पी बी वन को कनेक्ट किया हुआ है भाई किसके साथ, इस पॉजिटिव सिरे के साथ, ठीक है। अब अगर हमने यहाँ पे पॉजिटिव सिरा कनेक्ट किया हुआ है तो यहाँ पर जो ये कॉमन होगा वो हमारा नेगेटिव वाला होगा। कौन सा होगा? नेगेटिव वाला होगा। तो देखिए यहाँ पर क्या चीज़ होगी, यहाँ पर बात आ जाती है क्या कि हमें वही यहाँ पर लॉजिक लगाना है कि सबसे पहले सप्लाई किधर से किधर की तरफ जाएगी। तो देखिए ये तो यूनिवर्सल है कि सप्लाई हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ चलती है या फिर फेज से न्यूट्रल की तरफ चलती है। तो सप्लाई हमारी इधर से ऐसे चलते हुए इस पुश बटन से होते हुए और इस इनपुट कार्ड से होते हुए इस तरीके से इधर की तरफ चली जाएगी, है ना। तो यहाँ पर जो ये पुश बटन है या जो ये, ये इनपुट्स हैं, ये इनपुट्स होंगे सोर्स टाइप, सोर्स टाइप। तो ये जो इनपुट्स होंगे वो होंगे सोर्स टाइप, और ये जो plc कार्ड होगा, ये जो plc कार्ड है हमारा, ये कार्ड हमारा होगा सिंक टाइप, सिंक टाइप। तो इसके अंदर हम जो कनेक्शन करेंगे वो सोर्स टाइप कनेक्शंस करेंगे, यानी हम जो यहाँ पे सप्लाई देंगे, इनपुट्स की जो सप्लाइयाँ होंगी वो अगर पॉजिटिव में दी जा रही है और कॉमन हमारा नेगेटिव है तो वो हमारे सोर्स टाइप इनपुट्स हम यहाँ पर देंगे, और जो plc कार्ड होगा वो सिंक टाइप होगा। तो आई होप आपको ये चीज़ बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। इसी का हम अगर एक दूसरा रूप देखें कि ये हमारा यही plc कार्ड है और इस plc कार्ड में ये इनपुट मेरा I N one है, I N to है, I N three है, और ये ऐसे करके हमारा कॉमन पॉइंट है। ठीक है, हमारे पास कोई एक पावर सप्लाई है जो कि पी एस है। ठीक है, इस पी एस से एक पॉजिटिव निकल रहा है और एक नेगेटिव निकल रहा है। ठीक है, तो हमने क्या किया हुआ है कि यहाँ पर एक हमने क्या लिया हुआ है, पी आर एस लिया हुआ है, पी आर एस, सॉरी ये गलत हुआ है यहाँ पे। तो जो हमारा पी आर एस मतलब हम बात कर रहे हैं प्रॉक्सिमिटी सेंसर की। ठीक है, हम लोग बात किसकी कर रहे हैं, प्रॉक्सिमिटी सेंसर की। तो हमारे पास एक पी आर एस है और ये पी आर एस है कौन से टाइप का, एन पी एन टाइप। कौन से टाइप का है, एन पी एन टाइप का है। तो इसका जो आउटपुट होगा, यानी जो यहाँ से निकलने वाली सप्लाई होगी वो नेगेटिव होगी। ठीक है, वो मैंने इस इनपुट के साथ जोड़ा हुआ है, इसको ऑलरेडी एक हमारा पॉजिटिव मिलेगा और एक हमारा इसको क्या मिलेगा, नेगेटिव भी मिलेगा, है ना। और ये जो आउटपुट निकालेगा यहाँ पे जो ब्लैक वायर होता है वो हमारा नेगेटिव निकलेगा। क्यों? क्योंकि ये npn टाइप का प्रॉक्सिमिटी स्विच है। और जो हमारा यहाँ पर कॉमन पॉइंट है, कॉमन को भी हमारा क्या जा रहा है, पॉजिटिव जा रहा है। तो अब यहाँ पर ये देखिए कि सप्लाई पहले किसमें जाएगी, यहाँ पर सप्लाई हमारी सबसे पहले जाएगी किसके अंदर, वो सप्लाई जाएगी हमारी किसके अंदर जाएगी, सप्लाई पहले plc कार्ड के अंदर जाएगी और उसके बाद यहाँ इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये हमारा कार्ड होगा, ये कार्ड जो हो जाएगा कौन से टाइप का, सोर्स टाइप का, सोर्स टाइप हो जाएगा, सोर्स टाइप कार्ड होगा ये। और ये जो इनपुट्स होंगे ये हमारे होंगे सिंक टाइप, ये इनपुट्स हमारे क्या हो जाएंगे, सिंक टाइप। तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ें आपको बहुत आसानी से क्लियर हो गई होंगी। फिर भी अगर डाउट है तो हम एक सीधे सिंपल वर्ड में मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ क्या कि इनका जो एक पूरा निचोड़ है कि आप इसमें अगर आप यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आपको क्या-क्या चीज़ें दिखाई दे रही हैं। यहाँ पर आपको कुछ इनपुट्स दिखाई दे रहे हैं और कुछ आपको कॉमन पॉइंट्स। तो देखिए आई जीरो जीरो है ये, ये आई जीरो वन है, आई जीरो टू है, आई जीरो थ्री, इसके बाद ये सी जीरो है, सी जीरो का मतलब कॉमन जीरो, उसके बाद सी वन ये कॉमन वन है, इसके बाद सी टू कॉमन टू है और उसके बाद सी थ्री कॉमन थ्री है, ठीक है। तो यहाँ पे चार कॉमन पॉइंट्स दिए हुए हैं। एक सेपरेट वीडियो में हम लोग देखेंगे कि हम कई सारे कॉमन क्यों रखते हैं जब एक ही कॉमन से काम चल सकता है, ठीक है। तो ये सारे कॉमन पॉइंट्स हैं जिसमें हम या तो 24 वोल्ट देंगे या फिर 0 वोल्ट देंगे, यानी जिस टाइप का भी होगा। देखिए यहाँ पर क्या है, 24 volt DC digital input sink oblique source type, यहाँ पर लिखा है सिंक ऑब्लिक सोर्स टाइप। तो इसका मतलब क्या है कि आप अपनी एप्लीकेशन के हिसाब से, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से इसको सिंक टाइप भी बना सकते हैं और सोर्स टाइप भी बना सकते हैं, ठीक है। तो देखिए अगर मैं यहाँ पर सी जीरो, सी वन और C two and C three इन सभी को क्या करूं, शॉर्ट करके, है ना, शॉर्ट करके फ़िलहाल में मैं एक ही टाइप का दूंगा, है ना। यहाँ पर मैं सप्लाई दे दूं कौन सा, zero volt, zero volt supply दे दूं और जितने भी हमारे इनपुट हैं आई जीरो जीरो टू, यहाँ पे देखिए आई पंद्रह तक हैं, आई पंद्रह तक। यहाँ पर अगर मैं इनपुट देता हूँ, इनपुट देता हूँ प्लस का ट्वेंटी फोर वोल्ट, तो ये क्या होगा, ये जो हमारा इनपुट होंगे, इनपुट हो जाएंगे हमारे किस टाइप के, सोर्स टाइप के, सोर्स टाइप।
और plc का जो कार्ड है, plc इनपुट कार्ड जो है वो होगा सिंक टाइप। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। यहीं पे एक दूसरे पहलू पे बात करें हम कि अगर हम C zero, C one, C two and C three इन सभी को शॉर्ट करने के बाद यहाँ पर मैं सप्लाई दे दूं प्लस का 24 वोल्ट कॉमन करके, और जितने भी इनपुट्स हैं आई जीरो जीरो से लेके आई पंद्रह तक, यहाँ पर जो इनपुट्स आए ये इनपुट्स आएंगे, इनपुट आएंगे 0 वोल्ट के। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि जो इनपुट्स हैं, इनपुट्स हैं वो क्या हैं, वो है सिंक टाइप, और जो हमारे plc का इनपुट कार्ड हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, सोर्स टाइप। वो क्या हो जाएगा, सोर्स टाइप हो जाएगा। तो आई होप कि आपको ये जो सिंक और सोर्स का कंसेप्ट है वो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। आई होप कि आपने इसको अच्छी तरीके से समझ लिया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट रहता है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो वीडियो को, अ, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल पे बहुत सारी वीडियोज़ हैं plc से रिलेटेड, तो उनको आप देखिए। फिर भी आपको किसी टाइप की वीडियो की रिक्वायरमेंट लगती है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलिएगा, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि उसके ऊपर वीडियो बनाऊँ। Thank you, bye bye.